haryana ग्रूप डी के लिए बड़ी खबर है दोस्तों, जो भी साथी ग्रुप डी के अंदर किसी भी डिपार्टमेंट के अंदर लगे हुए हैं तो उन सभी के अब जो प्रमोशन हैं वो नहीं होंगे। उनके प्रमोशन अब कैसे होंगे, उनके लिए क्या किया गया है, पूरी की पूरी खबर आपको वीडियो के माध्यम से पूरी की पूरी डिटेल के साथ बताएंगे। तो देखो दोस्तों, आज ये एक ऑफिशियल लेटर जो है आया है chief secretary of haryana की तरफ से। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सभी जितने भी डिपार्टमेंट हैं, जितने भी एडमिनिस्ट्रेटिव आपके मैनेजिंग डायरेक्टर हैं, हेड ऑफ डिपार्टमेंट हैं, उन सभी के पास एक नोटिफिकेशन भेजा गया है और उस नोटिफिकेशन के जरिए कहा गया है कि ग्रुप डी के अब जो है प्रमोशन विभाग नहीं कर सकेगा। चलिए मैं देख ले, देख लेते हैं इस पूरी की पूरी अपडेट को कि क्या अपडेट है और कौन-कौन से ऐसे डिपार्टमेंट को ये नोटिफिकेशन भेजा गया है। तो देखो दोस्तों, ये नोटिफिकेशन आया है haryana गवर्नमेंट की तरफ से, तीन तारीख होगी आज तीन मई 2021 को, और ये लेटर नंबर आप देख सकते हो। यहाँ पे जितने भी administrative secretary government of haryana के हैं, हेड ऑफ डिपार्टमेंट हैं, जितने भी डायरेक्टर हैं बोर्ड कॉरपोरेशंस के, कमिश्नर हैं, डिविजनल कमिश्नर हैं, जितने भी डेप्यूटी कमिश्नर हैं और साथ में जितने भी रजिस्ट्रार हैं यूनिवर्सिटीज़ के, सभी के पास ये नोटिफिकेशन गया है। और इसके अंदर कहा गया है कि कॉमन कैडर जो है ग्रुप डी एम्प्लॉयज़ के लिए वो अपॉइंटेड कर दिया गया है after enactment of haryana group D employee recruitment and conditions of service act 2018, group D act, यानी कि ग्रुप डी एक्ट बनाया गया है एक 2018। उसके अंदर क्या है, एक डेट है आप लोगों के लिए 28 मार्च 2018, यानी कि 28 मार्च 2018 के बाद एक एक्ट बनाया गया था ग्रुप डी के लिए कि ग्रुप डी की कोई भी ऐसी भर्ती जो 28/3/2018 के बाद भविष्य में होंगी उन सभी के लिए ये एक्ट लागू रहेगा। इसके अंदर टाइम टू टाइम बहुत सारे अमेंडमेंट किए गए हैं, बहुत सारे इसके अंदर सुधार किए गए हैं, संशोधन किए गए हैं, आप ये कह सकते हो। तो इसके अंदर टोटली क्या कहा गया है, जो भी ग्रुप डी के ऐसे एम्प्लॉय हैं, चाहे वो किसी भी विभाग के अंदर हो, किसी भी बोर्ड के अंदर हो, किसी यूनिवर्सिटी के अंदर हो, किसी कॉरपोरेशन ऑफिस के अंदर हो या किसी भी डिविजनल कमिश्नर के अंडर में काम करते हो, ठीक है, या मैनेजिंग डायरेक्टर बोर्ड के किसी भी आप ऑफिस के अंदर कहीं पर भी आप काम कर रहे हो, अपनी स्टेट गवर्नमेंट haryana के अंदर आपकी सर्विसेज काउंट होती हैं, तो आप कह सकते हैं जी आप लोगों के लिए 22/3/2018 को एक एक्ट तैयार किया गया है। उस एक्ट से पहले के जितने भी ग्रुप डी के कर्मचारी हैं उनका प्रमोशन होता था। अगर उनका सेम पे स्केल रहता तो अगर वो ग्रुप डी के अंदर है, ग्रुप सी के अंदर भी मान के चलो क्लर्क का सेम पे स्केल है और ग्रुप डी के अंदर भी एक एम्प्लॉय का सेम पे स्केल है, तो पहले क्या होता था, उसको प्रमोट कर दिया जाता था उसी पे स्केल के बिहाफ के ऊपर, सिर्फ किसके द्वारा, बोर्ड के द्वारा ही। उनको किसी भी चीफ सेक्रेटरी से या कहीं से परमिशन लेने की ज़रूरत नहीं रहती थी, खुद डिपार्टमेंट अपने बिहाफ के ऊपर क्या कर देता था, उनको प्रमोशन दे देता था। लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। जो भर्ती 28 तीन 2018 के बाद हुई है, एडवर्टाइजमेंट चार 2018 की अठारह हज़ार कैंडिडेट की जो सबसे बड़ी भर्ती हुई है, उस भर्ती के ऊपर मुख्य रूप से ये रू एक्ट लागू है। इसके अलावा भी अगर कोई और ग्रुप डी की भर्ती हुई है अट्ठाईस तीन दो हज़ार अठारह के बाद, उन सभी के ऊपर ये एक्ट लागू है भाई। इसके अंदर क्या कहा गया है, इनके अंदर कॉमन कैडर बना दिया गया है और किसी भी एम्प्लॉय का जो प्रमोशन है ग्रुप डी से ग्रुप सी की पोस्ट के ऊपर नहीं होगा डिपार्टमेंट के द्वारा, ठीक है। उन सभी की जो है सीनियरिटी लिस्ट बनेगी, सीनियरिटी लिस्ट के अकॉर्डिंग जो भी आपकी लिस्ट बनी, लिस्ट भेजी जाएगी वो आपकी मुख्य हेड ऑफिस जो आपका चीफ सेक्रेटरी ऑफिस है वहाँ पर भेजी जाएगी। उनके द्वारा एक प्रोसीजर होगा, उसी के तरीके से सारी की सारी आपकी जो भी प्रमोशंस की प्रोसेस हैं वो कंप्लीट होंगी। अब ऐसा नहीं है कि आप किसी डिपार्टमेंट के अंदर काम कर रहे हो और वहाँ पे आपका तीन साल के बाद प्रमोशन होना है। फॉर एग्जांपल मैं बात करता हूँ हरियाणा रोडवेज डिपार्टमेंट की। अगर हरियाणा रोडवेज डिपार्टमेंट के अंदर जैसे कोई ग्रुप डी का कर्मचारी है तो वहाँ पर क्या होता था, तीन साल के बाद जीएम के अंडर में जो प्रमोशन आता था, पहला प्रमोशन और दूसरा प्रमोशन, वहाँ पे जीएम अपने अंडर में जो प्रमोशन आता था उनको अपने बिहाफ के ऊपर प्रमोट कर देता था। अगर उसकी क्वालिफिकेशन उस पोस्ट के लिए एलिजिबल है, सारी क्वालिफिकेशन फुलफिल कंडीशंस के साथ वो कंप्लीट करता है तो। अब ऐसा नहीं होगा, क्योंकि अब जो ये अधिकार है ये आपका जो एक्ट बनाया गया है इस एक्ट के अंदर नहीं आता और अब डिपार्टमेंटल कुछ भी प्रमोशन नहीं होगा। इन इसके लिए अब कॉमन कैडर बना दिया गया है। कॉमन कैडर के लिए कम्प्लीटली जो भी डिटेल्स आगे आती रहेंगी टाइम टू टाइम, कैसे प्रमोशन होने हैं वो सारी सारी आप लोगों के साथ शेयर करते रहेंगे। इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों के साथ इतनी ही इन्फॉर्मेशन शेयर करने वाला हूं। अगर आपका कोई डाउट है, कोई क्वेरी है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर कमेंट कर सकते हैं और अपनी राय भेज सकते हैं कि क्या ये ठीक किया या नहीं किया, या फिर इसके अलावा क्या करना चाहिए था। आप अपनी राय भी भेज सकते हैं ताकि आप लोगों की आवाज़ को बुलंद करके हम आगे पहुंचा सकें। Thank you दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं नई अपडेट के साथ नई वीडियो में, तब तक बने रहें हमारे साथ। जय हिंद, जय भारत, जय हरियाणा।